हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। गरीब इंद्रेश उत्तमपुर कहकर एक गांव में अपनी बूढ़ी मां शकुंतला, बीवी उषा और दो छोटे बच्चे हप्पू और मिंटी के साथ रहा करता था। एक महीने पहले ही इंद्रेश के पिता की हार्ट अटैक के कारण मृत्यु हो गई। वो एक बंगले में नौकर था। वहीं उसकी बीवी उषा घर पर फूल हार बनाकर उन्हें मंदिर के बाहर बेचा करती। कभी कभी सास शकुंतला भी उषा की हार बनाने में मदद कर दिया करती। हप्पू और मिंटी दोनों गांव के सरकारी स्कूल में पढ़ने जाते। उनका घर कच्चा था, वो मिट्टी का बना हुआ था और उन्हें गर्मी में उसमें बहुत राहत मिलती है। इंद्रेश जी, अभी गर्मी का मौसम चल रहा है, इसीलिए हमें इस मिट्टी के मकान में ठंडक मिल रही है, लेकिन बारिश शुरू होने से पहले ही हमें पक्की ईंट का मकान बनाना होगा, वरना हमारा ये घर बारिश में बचेगा नहीं। हाँ लल्ला, उषा बहू बिल्कुल सही कह रही है।
जी माँ, मैं समझ सकता हूँ, आप लोग चिंता मत कीजिए। मैंने पैसा जोड़ना शुरू कर दिया है। बारिश शुरू होने से पहले ही हम ईंट का मकान बनवा लेंगे और उसमें एक सुखमय जीवन बिताएंगे।
इंद्रेश जिस सेठ के यहाँ काम पर था वो बहुत क्रूर और कंजूस था। धन दौलत तो उसके पास भरपूर थी, लेकिन उसके बावजूद भी वो एक एक पैसे का हिसाब रखता था और दिल खोलकर किसी की मदद नहीं करता था। एक दिन उसके सेठ लखन उसे उसकी तनख्वाह देते समय,
ये ले इंद्रेश, तेरी तनख्वाह, जा ऐश कर।
लेकिन जब इंद्रेश उन पैसों को गिनता है तभी वो कम होते हैं।
ये क्या साहब, ये पैसे तो कम है। हाँ, तो पिछले महीने तू दो दिन छुट्टी पर भी था ना, और एक दिन हाफ डे किया था तूने। साहब, तभी मेरे पिता का देहांत हुआ था, आप उस समय का भी हिसाब काटोगे? इतने निर्दयी मत बनिए साहब, मैं एक गरीब हूँ, मेरे लिए एक एक रुपया बहुत मायने रखता है। ज्यादा बकर बकर मत कर, तेरे पिता का देहांत हुआ तो उसमें मैं क्या करूं? जिस दिन तूने छुट्टी ली उस दिन के हिसाब मैं तो काटूंगा ही ना।
तभी उतने में वहां पर लखन का बूढ़ा पिता गिरधर वहां आ जाता है।
क्यों बहस कर रहे हो लखन? इंद्रेश के पिता का देहांत हो गया था, कह रहा है ना वो। और देखा जाए तो ऐसे बहुत बार हुआ है जब इंद्रेश ने हमारे यहाँ ओवर टाइम काम किया है, लेकिन उसने उन पैसों का कभी मांग नहीं की। पापा, आप अपने भजन कीर्तन में व्यस्त रहो, ये सारा कामकाज मैं संभाल सकता हूँ, जाओ अभी।
लखन इंद्रेश को कम पैसे ही देता है। बेचारा इंद्रेश अब बहुत चिंतित हो जाता है, लेकिन फिर भी उसे जैसे तैसे वो खर्च चला लेते हैं। इंद्रेश हर महीने में आधे पैसे ईंट का पक्का घर बनाने के लिए साइड में निकाल कर रखता है। एक दिन जब उषा मंदिर के बाहर हार बेच रही होती है, तभी वहां पर गिरधर आता है और वो उससे हार खरीद कर उसे थोड़े एक्स्ट्रा पैसे भी दे देता है।
काका, मुझे सिर्फ हार के ही पैसे दो, मुझे एक्स्ट्रा पैसे नहीं चाहिए। ये लीजिए, वापस रख लीजिए इन्हें अपने पास।
उषा बिटिया, मैं जानता हूँ, इंद्रेश और तुम दोनों मिलकर कितनी मेहनत और मशक्कत करते हो अपने परिवार को संभालने के लिए। ये पैसे रख लो बिटिया, अगर तुम मुझे अपना पिता मानती हो तो।
ठीक है काका, आपका बहुत बहुत धन्यवाद काका।
जुग जुग जियो बिटिया, अपना और बच्चों का ख्याल रखना।
जी काका। गिरधर बहुत ही नेक और अच्छे स्वभाव का व्यक्ति था। दिन बीतते गए, इंद्रेश अपने ईंट के मकान के सपने को पूरा करने के लिए पैसे इकट्ठा करता गया। लेकिन एक दिन अचानक से बिन मौसम तूफान आ जाता है, जिसमें इंद्रेश का मिट्टी का कच्चा घर टूटकर बिखर जाता है। उसका सारा सामान उस तूफान में तबाह हो जाता है। उसने जो पैसे जोड़े थे वो भी खराब होकर उस बारिश में कहीं बह जाते हैं। इंद्रेश और उसके परिवार पर दुखों की बिजली गरज पड़ती है।
अरे नहीं, ये क्या हो गया? मेरा सामान, मेरे पैसे, सब कुछ बर्बाद हो गया।
लल्ला, अभी के लिए सबसे महत्वपूर्ण है कि हम इस जगह से चले जाएं और किसी सुरक्षित जगह पर रुकें, वरना ये तूफान हमें भी ले डूबेगा। इंद्रेश और उसका परिवार उस तूफान से संघर्ष करते हुए एक सुरक्षित जगह पर रुक जाते हैं। वो लोग अगले दिन एक झोपड़ी बनाकर उसमें रहने लगते हैं। जी, अब जो हो गया सो हो गया। हम कल रात के समय में वापस जाकर सब कुछ फिर से ठीक नहीं कर सकते।
हाँ उषा, कल रात के बिन मौसम बारिश के कारण हमारा मिट्टी घर बर्बाद तो हो गया, लेकिन मैं अब भी हिम्मत नहीं हारूंगा। अभी भी बारिश के महीने की शुरुआत में दो हफ्ते बाकी हैं। इन दो हफ्तों में मैं कोई ना कोई इंतजाम तो जरूर करके रहूंगा।
मैं तो कहती हूँ तू अपने सेठ से कुछ पैसे मांग कर देख।
हाँ माँ, मैं भी वही सोच रहा हूँ।
इंद्रेश काम पर आकर लखन को सारी बात बताता है और उससे पैसे मांगता है, लेकिन तभी लखन उसे एक जोरदार थप्पड़ लगाता है।
तुझे शर्म नहीं आती? जब देखो तब तेरी जिंदगी में कुछ ना कुछ होता ही रहता है। चल अभी के अभी निकल जा यहां से, और आज के बाद काम पर मत आना। तो जैसे लालची और लोभी नौकर को मैं अपने घर पर नहीं रख सकता। क्या पता तू चोरी भी कर ले कल को। साहब, साहब आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? भला मैं ऐसा क्यों करूंगा? मैं तो बस आपसे एडवांस में पैसे मांग रहा हूं और कुछ नहीं। मैं आपसे विनती करता हूँ, मुझे मुझे यूं काम से मत निकालिए। मेरे मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, बूढ़ी माँ है, बीवी है, मैं उनको कैसे संभालूंगा?
मालिक, थोड़ा तो रहम कीजिए ना साहब, मेरे ऊपर रहम करिए, गरीब पर रहम करिए साहब। अबे बंद कर तेरी ये फालतू की बकवास, चल दफ़ा हो जाए यहाँ से।
लखन इंद्रेश को घर से बाहर निकाल देता है। ये सब गिरधर देख लेता है और रात में गिरधर इंद्रेश की झोपड़ी पर आता है।
बड़े बड़े साहब आप आप मेरी झोपड़ी में क, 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 कैसे?
उषा, बहू उनके लिए वो बाँस की कुर्सी तो ला।
नहीं नहीं शकुंतला बहन, मैं ठीक हूँ ऐसे ही। ये लो इंद्रेश बेटा, ये पैसे देने आया था मैं तुम्हारे पास। ये पैसे, ये किसके पैसे हैं? और आप मुझे आप मुझे क्यों दे रहे हो बड़े साहब? इंद्रेश बेटा, ये पैसे मेरे हैं, लखन के नहीं। इन पैसों से तू अपने लिए एक पक्का घर बनवा ले। मैं तुझसे लखन की तरफ़ से हाथ जोड़कर माफ़ी माँगता हूँ। पता नहीं कैसे मेरी ही औलाद होकर भी इतना क्रूर और निर्दयी बन गया है वो। लेकिन बड़े साहब, मैं मैं इन पैसों को नहीं स्वीकार कर सकता। आप इन्हें अपने पास ही रखिए। आपने मेरे बारे में इतना सोचा, वही मेरे लिए बहुत बड़ा है साहब। इंद्रेश, तुझे ये पैसे रखने ही होंगे। तेरे पास जब भी पैसे इकट्ठा हो जाएँगे तभी तू मुझे ये लौटा देना बेटा। लेकिन लेकिन बड़े साहब। मैंने कहा ना एक बार। अच्छा अच्छा ठीक है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद बड़े साहब।
इंद्रेश गिरधर के दिए हुए पैसों को स्वीकारता है और उनसे वो अपने हाथों से एक सुंदर सा ईंट का पक्का घर बनाता है। वो घर वाकई में काफ़ी खूबसूरत होता है। उसे इंद्रेश और उषा ने मिलकर सजाया होता है। लोग उसकी तस्वीरें खींचते और देखने वाले तो देखते ही रह जाते हैं। उसके घर की तस्वीरें इंटरनेट पर वायरल हो जाती हैं, जिसके बाद इंद्रेश को पक्के घर बनाने के कई सारे ऑर्डर्स और कॉन्ट्रैक्ट्स मिल जाते हैं और वो खूब पैसे कमाने लगता है। कुछ महीनों बाद ढेर सारे पैसे कमाकर वो गिरधर को पैसे लौटाने के लिए लखन की गैर मौजूदगी में बंगले पर जाता है। तभी उसे कुछ ऐसा पता चलता है जिसे सुनकर उसके होश उड़ जाते हैं।
क्या कहा? बड़े साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे? हाँ भाई, उनका सोलह दिन पहले ही देहांत हो गया। लखन साहब अभी दफ्तर पर गए हैं।
गिरधर के देहांत के बाद सुनकर इंद्रेश की आँखों से आँसू निकल आते हैं। वो उस दिन खूब रोता है, फूट फूट कर रोता है। इंद्रेश गिरधर की याद में उन पैसों से एक अनाथ आश्रम खोलता है, जिसमें गरीब मुफ़्त में पढ़ लिख सकते हैं और खा भी सकते हैं। वो अपने जीवन में खूब आगे जाता है और कुछ सालों बाद वो खुद एक बड़े बंगले का मालिक बन जाता है।
ड्राइवर, एक मिनट जरा गाड़ी रोको तो, ये इतनी भीड़ क्यों जमी हुई है यहाँ पर? माया गाड़ी से उतरकर कुछ कदम आगे जाती है और देखती है कि एक बंजारन आग और रस्सी पर चलने का करतब कर रही है। सभी उस खेल को देखकर उसका आनंद उठाते हैं। खेल के बाद माया उस बंजारन का पीछा करते करते उसके घर के बाहर पहुंच जाती है और खिड़की से झांक कर उसे देखने लग जाती है। जय देखो माई बापू, थारी चमेली जीवन माँ कितने आगे बढ़ रही से। आज के खेल में मन्ने छह सौ रुपए कमाए। घनी याद आ रही से थारे दोनों की, लेकिन का करूं, जे दुनिया में अकेला ही जीनो पड़ो है। चमेली एक गरीब बंजारन थी जिसके माता-पिता की मौत हो चुकी थी और वो अकेली ही अपना पेट भरने के लिए सड़कों पर करतब किया करती। माया ये सब देखती और सुनती है, जिसके बाद उसे एक ख्याल आता है, क्यों ना मैं इस गरीब बंजारन को अपने देवर के साथ चिपका दूं। प्रतीक मेरी बात कभी नहीं टालता और मैं जिस पसंद की लड़की लाऊंगी वो उसी से शादी करेगा। अगर मेरी देवरानी इतनी गरीब और अनपढ़ होगी तो मैं अपनी सास को मुट्ठी में रखकर प्रॉपर्टी पर अपना कब्जा कर सकती हूँ। माया चमेली से मिलती है और उसे मनाकर अपने घर ले आती है। माया अपने देवर प्रतीक को भी चमेली से शादी करने के लिए मना लेती है। सुंदर चमेली को देख किसी को भी उसके और प्रतीक के रिश्ते के लिए कोई भी ऐतराज नहीं होता। चमेली की प्रतीक से शादी हो जाती है। ससुराल में अब सास जानकी, ससुर देवेंद्र, जेठ विराट, जेठानी माया और पति प्रतीक होते हैं। चमेली अपनी पहली रसोई में स्पेशल बंजारन स्टाइल का खाना बनाकर ही सबका दिल जीत लेती है। अरे वाह चमेली, तुम्हारे हाथों का बना ये खाना तो बहुत ही बहुत ही मजेदार है।
सच में मैंने पहली बार ऐसा खाना खाया है और ये मुझे बहुत पसंद आया है।
Thank you माँ जी, thank you विराट भाई साहब। ये खाना हमारे यहाँ का स्पेशल बंजारन खाना है, है ना चटाकेदार?
अरे वाकई में। अच्छा जानकी, जाओ अलमारी में से वो सोने के खानदानी कंगन ले आओ और चमेली को शगुन के तौर पर दे दो। छोटे संदूक में रखे हैं।
जानकी उस छोटे संदूक को लाती है और चमेली के दोनों हाथों में वो सोने के खानदानी कंगन पहनाती है। चमेली की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो जानकी और देवेंद्र के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लेती है। धन्यवाद माँ जी, पापा जी, थारे दोनों ने तो मारे माई बापू की कमी को पूरा कर दिया। आज मारे माई बापू अपनी छोरी को देख घने खुश होंगे। चमेली, तुम बहुत अच्छी हो और अब तुम इस घर की बहू हो। तुम्हें यूं आंसुओं को बहाने की इजाजत नहीं है। हम्म, यहाँ पर ऐसा नहीं करना। खुश रहो, हम हैं ना। सभी चमेली के प्रति प्यार दिखाते हैं। ये सब देख माया का खून जलने लगता है और वो अपने आप से मन में कहती है, हे भगवान, यहाँ तो सब कुछ उल्टा हो रहा है। मैंने इस गरीब बंजारन को इसलिए लाई थी ताकि ये मुझसे पीछे रहे और माँ जी का दिल हमेशा मैं ही जीतूं। लेकिन ये क्या, यहाँ पर तो ये बंजारन आते ही सबको अपना जबरा फ़ैन बना रही है। नहीं नहीं, आग पूरी तरह फैले उससे पहले मुझे कुछ ना कुछ तो करना होगा। हाँ। चमेली धीरे धीरे सभी के दिलों को अपनी सादगी और सरलता से जीतने लगती है और ये सब माया के लिए खतरा बन जाता है। जिस माया ने चमेली को घर में लाया था, अब वही उससे बाहर निकालने की योजना बनाने लगती है। माया जानबूझकर जानकी के सारे गहने चुराकर चमेली की अलमारी में रख देती है ताकि चोरी का इल्ज़ाम चमेली पर आए और वो घर से बाहर फेंक दी जाए। पता नहीं मेरे सारे गहने कहाँ चले गए। मेरा तो जी बहुत घबरा रहा है देवेंद्र जी।
जानकी शांत रहो, घर में ही रखी होंगी, तुम भूल गई होंगी कहीं पर रखकर। घबराओ मत, मिल जाएँगे। विराट, प्रतीक, चलो सब मिलकर पूरे घर में जानकी के गहनों की तलाशी करते हैं। जी पापा जी पापा।
जब पूरे घर की तलाशी ली जाती है तभी गहने चमेली की अलमारी में ही मिलते हैं और जानकी उसे बहुत गुस्सा हो जाती है। अरे बेशरम चोरनी, माया तूने बहुत बड़ी गलती कर दी इस गरीब बंजारन को हमारे घर में लाकर। हमें तो पहले ही समझ जाना चाहिए था कि ये मिट्टी के लोग मिट्टी के ही होते हैं। संगमरमर देखकर इनके हाथ खुजाने लगते हैं। चोर कहीं की, चल निकल मेरे घर से। लेकिन माँ जी, मारी बात तो सुनो। माँ जी, माँ जी, मन्ने ना चुराए से थारे गहने, मारा भरोसा करो माँ जी। जानकी चमेली को बुरी तरह धक्का मारकर घर से बाहर निकाल देती है और ये सब देख माया बहुत खुश हो जाती है। अच्छा हुआ बला टल गई, वरना अगर मैं उस बंजारन को और थोड़े दिन यहाँ रखती ना तो वो सबको अपनी तरफ खींच लेती और फिर मेरा कुछ नहीं रहता इस घर में। हम्म। गरीब बंजारन माया अपने सामान को लेकर इधर से उधर दर दर भटकने लगती है। वो जब अपने घर के पास जाती है तभी देखती है कि उसके घर को तोड़ दिया गया है और वहां पर एक नई इमारत के कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा होता है। इब मैं क्या करूं, मारे पास तो कोई रहने को ठिकानो ना रह गया है। चमेली बहुत घूमती है और उस रात वो फुटपाथ पर ही अलाव जलाकर सोती है। अगली सुबह जब वो उठती है तभी वो देखती है कि उसके सामान को कचरे में फेंक दिया गया है। अरे नहीं, जय के जय किसने किया? अरे मारा मारा सामान, अब मैं क्या करूंगी? अरे नहीं। चमेली सर पकड़कर रोने लगती है। वो अब फिर से अपने करतब करके पैसे कमाने लगती है। वो एक झोपड़ी में रहने लगती है और चूल्हे पर खाना पकाकर खाती है।
माँ जी को मारे हाथ का बंजारन खाना कितना पसंद आया था। मैं तो बेगुनाह थी, फिर भी सबने मारे पर चोरी का इल्ज़ाम लगाया और मारे को घर से बेघर कर दिया। मारे को सबकी घनी याद आवे है, खास करके प्रतीक जी की। पता नहीं उन्हें मारी याद आ रही होगी कि ना ना ही आवेगी। हाँ वाह थोड़ी मारे से प्रेम करे है, जे प्रेम तो सिर्फ़ मारा है, मारी तरफ़ से है। हे ऊपर वाले, मारी खुशी आई क्यों छीन लेवे है तू? मारे को खुश देखा ना जाता के थारे से? जे यूँ तिल तिल करके जीना भी कोई जीना से के? अगले दिन जब प्रतीक माया के कमरे से गुजर रहा होता है, तभी वो माया को अपनी सहेली से बात करते हुए सुनता है और वो कुछ ऐसा सुन लेता है जिससे माया की सच्चाई प्रतीक के सामने आ जाती है। यार श्रेया, तुझे क्या ही बताऊँ, पहले उसे मैंने ही इस घर में लाया और बड़ी मुश्किल से वो माँ जी के गहने उसकी अलमारी में रखे और उस सारे ड्रामा के बाद मेरे कारण ही वो दो कौड़ी की बंजारन यहाँ से निकल गई। वरना अगर वो और थोड़े दिन यहाँ रुकती ना तो सबको अपनी ओर करके मेरा जीना दुश्वार कर देती। मैंने तो सोचा था कि मैं अपने देवर को कोई भी अनपढ़ लड़की चिपका देती हूँ ताकि प्रॉपर्टी वगैरह और बाकी का मामला सारा सेट हो। जैसे ही माया पीछे मुड़ती है, उसकी बोलती बंद हो जाती है, क्योंकि वहाँ पर प्रतीक खड़ा होता है, जो गुस्सैल आँखों से माया को देख रहा होता है और उसने सारी बातें उसके फ़ोन में रिकॉर्ड कर ली होती हैं। वो, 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 वो प्रतीक, वो मैं मैं तो
अब आप कोई ड्रामा नहीं कर सकती हो भाभी, क्योंकि अब आपके चेहरे से नकाब उतर चुका है। आपका सच मेरे सामने आ चुका है।
प्रतीक सभी घर वालों को माया की रिकॉर्डिंग सुनाता है और सभी माया को खूब सुनाते हैं। तुम्हें शर्म नहीं आई उस बेचारी के साथ इतनी घिनौनी हरकत करते हुए? अरे जरा तो लिहाज कर लिया होता रिश्तों का, मर्यादा का। हाँ, अब मुझे माफ कर दो आप सब, मैं अपनी गलती को स्वीकारती हूँ और मैं आप सबसे वादा करती हूँ कि मैं आइंदा से ऐसा कुछ नहीं करूँगी। मुझे अपनी गलती को सुधारने का एक आखिरी मौका दे दीजिए प्लीज़। मैं आप लोगों के सामने हाथ जोड़ती हूँ, विनती करती हूँ। माया सभी से एक आखिरी मौके की विनती करती है जिसे सभी स्वीकारते हैं और माया चमेली को दिन भर ढूंढकर एक सड़क पर करतब करते देखती है और फिर उससे माफ़ी मांगती है और उसे पूरे सम्मान के साथ घर वापस लाती है, जिसके बाद पूरा परिवार खुशी से साथ रहता है। गरीब बंजारन के जीवन में कई उतार चढ़ाव आए, लेकिन वो कहते हैं ना, अंत भला तो सब। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएँ कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।